नमस्कार, आप News18 Local देख रहे हैं। देर रात कबाड़ी के एक दुकान और कम्युनिटी हॉल में आग लग गई। लपटों से आसपास के मकानों को भी काफी क्षति पहुंची। कंकड़बाग टेम्पो स्टैंड के समीप आजाद नगर रोड नंबर वन एफ में सोमवार की रात करीब 11 बजे कबाड़ी की एक दुकान में अचानक आग लग गई, जिसने बगल के राजा उत्सव कम्युनिटी हॉल को अपनी आगोश में ले लिया। इस दौरान तीन छोटे सिलेंडर एक एक कर विस्फोट कर गए। इससे आसपास के मकानों को भी आंशिक क्षति पहुंची। सूचना मिलते ही कंकड़बाग फायर स्टेशन से दमकल की छह यूनिट मौके पर पहुंची और रेस्क्यू ऑपरेशन में जुट गई। हालांकि कबाड़ी की दुकान और कम्युनिटी हॉल के अंदर बना पंडाल व फर्नीचर जलकर राख हो गया। रात लगभग एक बजे तक पूरी तरह आग पर काबू पाया गया। फायर ऑफिसर साधना कुमारी ने बताया कि अग्निकांड का कारण स्पष्ट नहीं हो पाया है। इसमें कोई हताहत या किसी के घायल होने की सूचना नहीं है। बता दें कि कबाड़ी की दुकान में लकड़ी के सामान और कोयला होने के कारण मिनटों में आग धधक उठी। आसपास के घरों में धुआं घुसने से लोगों का दम घुटने लगा और वे मकानों से निकलकर सड़क पर आ गए। आग के लपटों के कारण लोगों के बीच अफरा तफरी का माहौल बना रहा। कम्युनिटी हॉल के मालिक मुकेश शाह ने बताया कि अंदर रखे फर्नीचर, पंडाल और शो का सारा सामान जलकर राख हो गया। भारी आर्थिक नुकसान हुआ है, जिसका आकलन करना अभी संभव नहीं है। वहीं घनी आबादी के बीच कबाड़ी की दुकान होने की वजह से स्थानीय लोगों में नाराजगी थी।